Sweet Tooth के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे आदित्य और रानी नैन्सी को समझा रहे थे और इसी बीच ट्रिक्सी के कारण नैन्सी की मौत हो जाती है। गस और बिग मैन भी एनिमल ग्रुप से भाग गए थे। इन्हीं सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फिफ्थ की शुरुआत होती है, जहाँ पे गाइस हम डॉक्टर बेल को देखते हैं। उन्होंने अपने क्लिनिक के अंदर ये एप्लीकेशन दे के लीव किया था कि उन्हें कैंसर है और इसके साथ में कई बीमारियां हैं, लेकिन ये सारी चीजें डॉक्टर बेल ने झूठ कही थी। डॉक्टर बेल को भी पता था कि जिस तरीके का वो काम कर रही है, आगे जाके वो जरूर किसी मुसीबत में फंसेंगी। वो अपने घर पे अच्छे से रह रही थी, हालांकि इस टाइम पे वो अकेली ही थी, लेकिन बिल्कुल ठीक भी थी। तब यहाँ पे जनरल एबर्ट की एंट्री होती है और वो डॉक्टर बेल से उस बुक के बारे में बात करते हैं जो कि डॉक्टर बेल ने दस सालों के अंदर लिखी है, यानी कि उसके अंदर वैक्सीनेशन हो सकता है या फिर इस वायरस के एंटीडोट का क्योर भी हो सकता है। डॉक्टर बेल कहती है कि ये सब कुछ मैंने आगे अपने नए डॉक्टर को हैंड ओवर कर दी है, उसके अंदर क्योर भी लिखा है, लेकिन अभी तक भी इस वायरस को खत्म करने की कोई भी चीज मैं नहीं बना पाई हूँ। डॉक्टर एबर्ट ये बात अच्छी तरीके से जानते थे कि डॉक्टर बेल ने उस जगह से क्यों लीव लिया है। डॉक्टर बेल भी अपने साथ में काफी सारे एंटीडोट लेकर आई थी ताकि अगर फ्यूचर के अंदर उन्हें कोई वायरस हो तो वो खुद की जान तो बचा ही सकती है। जाने से पहले जनरल एबर्ट डॉक्टर बेल से उस डॉक्टर के बारे में पूछते हैं कि नया डॉक्टर कौन है। असल के अंदर तो वो डॉक्टर आदित्य था और ये इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद में जनरल एबर्ट के सोल्जर्स डॉक्टर बेल को मार देते हैं। यहाँ हम बिग मैन को देखते हैं जो कि गस को थैंक यू कहता है उसके जान बचाने के लिए, लेकिन गस कहता है कि थैंक यू तो मुझे कहना चाहिए क्योंकि इतने टाइम तक तुमने भी मेरी जान बचाई है और मुझे जिंदा रखा है। इन दोनों के बीच में बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी और ये लोग अब आगे बढ़ने ही वाले थे कि तभी इन्हें बियर मिलती है। असल के अंदर बियर ने भी वो एनिमल ग्रुप छोड़ दिया था क्योंकि जिस ग्रुप को उसने एस्टेब्लिश किया था उसी ग्रुप के मेंबर अब उसके खिलाफ हो चुके थे। वो गस के पास आके उसे एक इन्फॉर्मेशन देती है और कहती है कि ये मेरे दोस्तों ने तुम्हारे लिए पता लगाया है, कोलोराडो के अंदर ये वो एड्रेस है जहाँ पे तुम्हें तुम्हारी ममा मिल सकती है। लेकिन वो एड्रेस भी अभी आधा था। बिग मैन कोलोराडो की जगहों को जानता था, इसी कारण वो कह रहा था कि ये पूरा एड्रेस नहीं है। लेकिन बियर कहती है कि मुझे जितना मिल गया है वही बहुत है, आगे जाके तुम लोगों को ढूंढना पड़ेगा। बियर भी अब यहाँ से खुद का रास्ता अलग कर चुकी थी, लेकिन जाना उसे भी ट्रेन के ट्रैक पे ही था। तब गस जिद करता है और कहता है कि तुम हमारे साथ में चलो और हमें शॉर्टकट रास्ता बताओ। बिग मैन इस चीज के लिए हाँ नहीं करता, लेकिन गस की बहुत ज्यादा प्लीज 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 कहने पे अब बिग मैन को भी हाँ करना पड़ता है कि वो लोग बियर के बताए हुए शॉर्टकट रास्ते से ट्रेन को पकड़ेंगे ताकि ये लोग कोलोराडो पहुंच सके। ये लोग चलते चलते बहुत दूर तक आ चुके थे, लेकिन इनके रास्ते के अंदर एक और वैली पड़ती है जो कि सोरो वैली थी। इसका मतलब था ऐसी दुख की घाटी जिसके आसपास जाने से इंसान इन्फेक्टेड हो सकता था। बियर बताती है कि लोग तो यही कहते हैं कि जो लोग भी इस वायरस से मरे थे, आर्मी ने आके उन सभी लोगों को यहाँ दफना दिया था, इसी के कारण ये फ्लावर्स यहाँ पे उग गए हैं। अब गाइज ये तो हमें पता है कि जो भी इन्फेक्टेड होता है ये फ्लावर्स वहीं पे उगते हैं। इसका मतलब है कि जितने भी लोग इन्फेक्टेड थे इसी के कारण ये फ्लावर भी उसी इन्फेक्शन से यहाँ पे उग गए हैं। अगर गलती से भी कोई इसके अंदर गिर गया तो समझो वो एक ही सेकंड के अंदर इन्फेक्टेड हो जाएगा। लेकिन इस वैली को पार करने के लिए बहुत सकड़ा सा, बहुत छोटा सा एक ब्रिज था जिसे सिर्फ और सिर्फ बच्चे ही पार कर सकते थे। ये चीज देख के बिग मैन बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है कि बियर ये तुमने जान करके किया है ताकि तुम लोग तो चले जाओ और मैं यहीं पे रह जाऊं। बियर और बिग मैन की अच्छी खासी फाइट हो जाती है। गस समझाने की कोशिश करता है कि प्लीज मत लड़ो, और जब ये दोनों नहीं मानते तो गस अकेला ही उस ब्रिज के ऊपर चला जाता है। ये दोनों बड़े थे और इन्हें पता था कि ब्रिज किसी भी वक्त टूट सकता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा नाजुक था। और आगे जाने के बाद सीधा गस नीचे गिरता है और उसी टाइम पे बेहोश भी हो जाता है। अब वो यहाँ पे फ्लावर्स की स्मेल से बेहोश हुआ था या फिर काफी ऊंचाई से गिरने से बेहोश हुआ था, लेकिन वो बस बेहोश हो गया। यहाँ हम एमी की बेटी को देखते हैं जो कि इस टाइम भी अपने दोस्त बॉब के साथ में खेल रही है, लेकिन इस टाइम तक वेंडी भी काफी परेशान हो जाती है क्योंकि वेंडी के साथ में खेलने वाला कोई भी नहीं था। वेंडी को लगता था कि वो इस दुनिया में सबसे अलग है। तब एमी आके उसे समझाती है कि हाँ तुम सबसे अलग हो, लेकिन तुम सबसे प्यारी हो, सबसे समझदार हो, तुम ह्यूमन से काफी ज्यादा मिलती जुलती हो, तुम्हारे आसपास बाकी बच्चे नहीं है, लेकिन तुम बहुत ज्यादा स्पेशल बच्ची हो। और कुछ भी करके वेंडी को अपनी जान हमेशा बचा के रखनी है, फिर चाहे एमी उसके साथ आगे तक रहे या फिर ना रहे, और आगे जाके उसे हाइब्रिड्स का भी ध्यान रखना है। हम यहाँ पे देखते हैं कि एमी बॉबी को अपना कोई काम करवाती है। अब ये क्या काम था ये तो गाइस हमें आगे पता चलेगा। जिसके बाद हम गस को देखते हैं जो कि खुद के सपने के अंदर वापस से फॉरेस्ट में ही जाता है। फॉरेस्ट के अंदर उसे एक घर दिखाई देता है जिसके बाहर एक मेल बॉक्स था और आगे जाने के बाद उसे अपने पापा मिलते हैं। वो पापा से बात करता है और कहता है कि मुझे आपकी बहुत याद आती है। पापा भी कहते हैं कि मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाना चाहता था, लेकिन तुम बहुत स्ट्रॉन्ग बच्चे हो। अब जब तुमने अपने रूल्स तोड़ ही दिए हैं और घर से बाहर चले ही गए हो तो बस एक चीज ध्यान रखना, तुम्हें बस आगे बढ़ते जाना है, तुम्हें रुकना नहीं है, अपना खुद का ध्यान रखना है। गस बेचारा चिल्लाता रहता है कि पापा मुझे आपके साथ ही रहना है, मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। लेकिन गस को तो जाना था क्योंकि वो बस एक सपना था। गस यहाँ पे अपने सपने के अंदर एक मिरर भी देखता है जहाँ उसे अपने फादर भी देखते हैं, लेकिन इसी के साथ एक बड़ा सा डिस्ट्रॉय वाला सीन भी दिखाई देता है क्योंकि पीछे जनरल एबर्ट भी थे। यहाँ गस अभी भी अपने पापा को देख के जोर जोर से चिल्ला ही रहा था ताकि वो उन्हीं के साथ यहाँ सेफ्टी से रह सके। असल के अंदर अब यहाँ पे बिग मैन और बियर दोनों एक साथ में आ चुके थे, एक दूसरे को अच्छी तरीके से कवर करके, ताकि इन प्लांट्स की स्मेल इन दोनों को इन्फेक्टेड ना करे। वो गस को उठा के यहाँ से भाग जाते हैं और आगे जाने के बाद गस को कुछ भी नहीं होता क्योंकि गस एक हाइब्रिड था और हाइब्रिड कभी भी इन्फेक्टेड नहीं हो सकते हैं। लेकिन गस यहाँ पे बिग मैन और बियर की फाइट को भी बंद करवा देता और उन दोनों में भी दोस्ती करवा देता है। हम यहाँ पे डॉक्टर आदित्य को देखते हैं जिनकी सोसाइटी के लोग आके डॉक्टर आदित्य से पूछते हैं कि क्या आपने नैन्सी को देखा है, वो काफी दिनों से नहीं मिल रही है। तो आदित्य बोलता है कि नहीं, मैंने भी उन्हें लास्ट पार्टी के बाद में अब तक नहीं देखा है, क्या उनके साथ में कुछ हुआ है? लेकिन आदित्य के घर के बाहर फ्लावर देख के इनका नेबर बोलता है कि शायद तुम्हें इन्हें जला देना चाहिए। घर के अंदर जब रानी को पता चलता है कि सब लोग नैन्सी को ढूंढ रहे हैं तो उसे भी बहुत बुरा लगता है और उसे लगता है कि शायद ये काम इन दोनों को मिलकर जल्द ही खत्म करना चाहिए। यहाँ रानी की भी तबीयत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी, इसी के कारण वो कोई भी डिसीजन नहीं ले पा रही थी। और अब ये दोनों ही एक साथ में क्लिनिक जाते हैं ताकि इस बार तो आदित्य किसी हाइब्रिड के ब्लड से रानी के लिए कोई वैक्सीनेशन बना सके, लेकिन यहाँ पे उन्हें कोई भी हाइब्रिड नहीं मिलता है। हमें यहाँ पता चलता है कि रेफ्रिजरेटर के अंदर आदित्य और रानी ने नैन्सी को रख रखा है ताकि उसकी बॉडी खराब ना हो जाए। और इतनी ही देर के अंदर यहाँ पे इनकी सोसाइटी के सारे के सारे मेंबर्स आ जाते हैं क्योंकि इन लोगों को कहीं ना कहीं शक था कि आदित्य और रानी ने ही नैन्सी को मारा है। तब यहाँ पे आदित्य झूठ बोल जाता है कि असल के अंदर नैन्सी भी इन्फेक्टेड हो गई थी और हम लोग कब तक लोगों को ऐसे ही जलाते रहेंगे। मैं अपनी आंखों से ऐसे लोगों को जलता हुआ नहीं देख सकता था, इसी के कारण नैन्सी को हमने साइड में रख दिया। लेकिन कुछ ही देर के अंदर रानी के सिम्टम्स इतने ज्यादा हावी हो जाते हैं उसके ऊपर कि वहाँ पे खड़े हर एक इंसान को पता चल जाता है कि रानी भी इन्फेक्टेड है। सभी अपना मास्क पहन लेते हैं और उन दोनों को ही पकड़ लेते हैं। अब जैसा सबके साथ हुआ था वैसा ही आदित्य और रानी के साथ में भी होने वाला था। उन दोनों को चेयर पे बिठा के बांध दिया जाता है उन्हीं के घर में। गज और बिग मैन को भी रेलवे ट्रैक मिल चुका था। इसी के साथ में एमी को पता चलता है कि उसे लास्ट मैन और सोल्जर्स ने ढूंढ लिया है, क्योंकि उसके घर के बाहर लगी जाली के ऊपर पिंक रिबन थे जो कि किसी तरीके के निशान थे। अब यहाँ सारे सोसाइटी के मेंबर्स आके आदित्य और रानी के घर को बुरी तरीके से जला देते हैं। घर जल रहा था, ये दोनों अपने आखिरी मोमेंट्स में एक साथ थे, एक दूसरे का हाथ पकड़ के कि अब जो भी होगा ये दोनों साथ ही देखेंगे। लेकिन तभी यहाँ पे काफी सारे सोल्जर्स आते हैं, बाहर गोलियां चलने की आवाजें आती है और इस पूरी आग को बुझा दिया जाता है और उनमें से निकल के आता है जनरल एबर्ट। अब जब उसे आदित्य के बारे में पता चल चुका था कि यही वो इंसान है जो कि वैक्सीनेशन बना सकता है, तो वो आदित्य की जान बचा लेता है और पूछता है कि आदित्य तुम ही हो ना। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।